Hello people, welcome back to the channel again. Today we are making best badminton rackets under rupees 500. Best badminton rackets under rupees 1000 के दो वीडियोस बनाए थे, तो कुछ रैकेट शायद सिमिलर हो सकते हैं, कुछ शायद ना भी हो, तो भाई वो मेरे ऊपर मत आ जाना कि यार ये तो सेम रैकेट बता रहा है। I do not make these rackets, prices के हिसाब से होता है, तो जो है भाई मैं उस हिसाब से ही वीडियो बनाता हूँ। एनीवे, सस्ते सुंदर और टिकाऊ रैकेट्स किसको पसंद नहीं है। कुछ रैकेट्स है मेरे पास तो मैं आप लोगों को वो बता दूंगा, कुछ रैकेट्स नहीं है तो उनकी इन्फॉर्मेशन और पिक्चर्स साथ साथ में चलती रहेगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। You guys know the drill and now let's get to the video people. पहला रैकेट जो है वो है योनेक्स का ZR 100। ये रैकेट शायद best badminton rackets under rupees 1000 के पहले वीडियो में भी था, बट अभी वापस भी है। This is the racket ZR 100 light, यहाँ पे लिखा हुआ है। हेड शेप इसका देखोगे तो भाई इसका हेड शेप है आइसोमेट्रिक। जो इसका हेड शेप का जो मटेरियल है that is aluminium. Shaft is okay, कुछ ज़्यादा इतना ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत लेना भाई। लो टू होराइजन स्टील शाफ्ट है इसका। This is some graphical design made over here. I think इसकी ग्रिप साइज भी अगर आप लोग देखोगे तो जी फोर ग्रिप साइज होगी। Coming to the weight of the racket, तो I think weight of the racket is 95 grams plus minus 3 grams, मतलब वो जो थोड़ा ग्राम्स के लिए स्पेस रहता है। सो that कैसे रहता है कि अगर आप लोग ग्रिप ज़्यादा डालते हो या कम डालते हो तो उस पर भी आई मीन रैकेट का जो वेट है वो चेंज होता रहता है, इसलिए भाई वेट मैंने उस तरह से बताया आप लोगों को। Also this has a two piece T joint which is not very durable, single piece better होता है, बट ठीक है इसके अंदर टू पीस है। आइसोमेट्रिक या हेड शेप। स्ट्रिंग टेंशन जो है इसकी एक्चुअली 18 से 20 एल बी एस तक की है। सो बिगिनर्स के हिसाब से तो ये रैकेट बिगिनर्स के लिए है, तो भाई स्ट्रिंग टेंशन भी बिगिनर के हिसाब से ही होने वाली है। And now coming to the price of the racket, this racket will cost you around I think 455 rupees अभी चल रहा है अमेजॉन के ऊपर, बट थोड़ा बहुत प्राइस ऊपर नीचे हो सकता है, सो उसकी तरफ देखते रहना। अगर कम में मिल जाएगा तो भाई कम में खरीद लेना, बट डेफिनेटली 500 रुपये से कम में तो आपको ये रैकेट मिल ही जाएगा। The second racket on our list is Yonex GR303, another very famous racket जो भाई yonex zr 100 के ऑपोजिट में भी आप लोग को मिलता है। एनीवे हेड शेप देख लो, इसका काफ़ी एविडेंट है कि भाई ओवल ही है इसका हेड शेप। हेड शेप का जो मटेरियल है that is aluminium. Coming to the shaft जो कि ठीक ही है, another I mean don't expect ज़्यादा। लो टू होराइजन स्टील शाफ्ट इसका अगेन है। टू पीस टी जॉइंट है, नॉट वेरी ड्यूरेबल, ठीक है 500 रुपये के हिसाब से तो भाई जो भी है सही है। अब स्ट्रिंग टेंशन जो है इसकी वो 18 से 20 एल बी एस की ही है। इसकी ग्रिप साइज भी आई थिंक जी फोर ही है, इसके ऊपर ग्रिप लगी हुई है तो थोड़ा मोटा आप लोग को लग रहा रहेगा, सो ठीक है उस हिसाब से तो सही है। और इसका जो वेट हो जाता है वो 95 ग्राम्स हो जाता है, प्लस माइनस 3 ग्राम्स डिपेंडिंग। अब जैसे इसके ऊपर ग्रिप डली हुई है तो ग्रिप इसका कहीं ना कहीं मतलब जो वेट है वो कहीं ना कहीं ग्रिप की वजह से या नहीं भी डालो तो शिफ्ट होता रहे। And the price of this racket is 499 right now when I am making this video. थोड़ा कम में भी मिल जाता है आपको, 435, 475 में भी मैंने इसका प्राइस होते हुए देखा है। You get different colours also, you get in pair also. And अगर थोड़ा और डिटेलिंग में रैकेट के बारे में जानना है तो इसका मैंने रिव्यू भी किया है, कर दूंगा प्लग इन डिस्क्रिप्शन में देख लेना, स्क्रीनशॉट डाल दूंगा, वो भी जाके चेकआउट कर लेना। The third racket on our list is Li Ning Smash XP ninety one four. अभी मेरे पास जो हाथ में है that is the 70, same ही है, लेकिन क्या 90 is the better version, 70 थोड़ा सा कम रेंज में आ जाता है। रेंज एज इन क्वालिटी की बात कर रहा हूँ मैं। एनीवे now हम XP90 की बात कर रहे हैं, रैकेट सिर्फ इसलिए हाथ में ताकि आपको एक विजुअल इमेज आ जाए। उसका शेप भी ओवल है, मटेरियल उसका भी एल्यूमिनियम ही है, स्ट्रिंग टेंशन भी उसके अंदर जो है वो मैक्सिमम 18 से 20 की ही LBS तक की ही स्ट्रिंग टेंशन है। If you see the weight of the I mean that racket, तो that is also 90 grams plus minus 3 grams, तो वो भी एक सही है, मतलब थोड़ा लाइट वेट वाली सिचुएशन आ जाती है। शाफ्ट भी अगर इसका देखोगे तो इसका शाफ्ट थोड़ा सा बेटर है कंपेरेटिवली जो हमने योनेक्स के रैकेट्स देखे, क्योंकि इसका ड्यूरेलियम शाफ्ट है, उसके अंदर भी ड्यूरेलियम है। बेसिकली ड्यूरेलियम क्या होता है, वो मैग्नीशियम होता है, एल्यूमिनियम होता है और कॉपर होता है, सबके मिक्सचर करके एक एलॉय करके फिर इसका जो शाफ्ट है वो उस तरह बनाया जाता है। एंड इसकी भी जो ग्रिप साइज है li ning के अंदर S2 वाली ग्रिप साइज है इसके अंदर, which is the extra small वाली। S1 जो होती है वो सिर्फ स्मॉल होती है, तो वो भी ठीक है। इसके अंदर जो इसका, अ, टी जॉइंट है that is also 2 piece T joint, see over here. तो ड्यूरेबिलिटी मतलब अब 500 रुपये के अंदर है तो भाई सोच लो अपने हिसाब से कर लेना। And now coming to the price of the racket, which is only for rupees 399 ये वाला, which is a really good thing, specially about this racket. The fourth racket on our list is Li Ning का अगेन मेगा पावर 9। अब उसका जो शेप है that is isometric, material जो है वो एल्यूमिनियम वाला है, which is a good thing. Again string tension maximum कमाल की है, 25 LBS तक आप उसको खींच के लेके जा सकते हो, which is at par at some level in intermediate, तो वो एक अच्छी चीज़ हो जाती है। वेट 80 ग्राम्स हो जाता है, so it's also a light weight racket, मतलब not exactly exactly light weight, लेकिन 80 grams is considered to be light weight he. Shaft उसका ठीक है, अभी इतना ज़्यादा कुछ है नहीं। देखो 500 रुपये के नीचे जो शाफ्ट है ना उसमें ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना कि आपको ज़्यादा पावर उसके अंदर मिलेगी, ठीक है। ग्रिप साइज भी उसकी S2 है, which is an extra small grip size जो li ning में आती है। अब जो उसका टी जॉइंट है that is 2 piece T joint, so ठीक है, अभी ड्यूरेबिलिटी उस हिसाब से भी ठीक है। एंड उसका जो प्राइस है राइट now वो कुछ चल रहा है 499 रुपीज़ का, so it's a good deal I think. इसका वेट और जो स्ट्रिंग टेंशन है, क्योंकि स्ट्रिंग टेंशन 25 LBS है और जो वेट है वो 80 ग्राम्स है, तो आपको शायद पिकअप करने में एज अ बिगिनर अगर आपको एक अच्छा रैकेट चाहिए और क्या आप जल्दी क्विक पिकअप करना चाहते हो इनटू द गेम, तो I think ये racket can be for those certain people जो ये एक्सपेक्टेशन के साथ बैडमिंटन स्टार्ट करना चाहते हैं। The next racket on our list is again Li Ning का ही racket, which is triple nine, PV Sindhu series का जो स्पेशल रैकेट आया था वो वाला है। अब उसका जो शेप है that is isometric, जो मटेरियल है that is aluminium alloy है, which is a good thing. Again string tension देखोगे तो 18 से 20 LBS की स्ट्रिंग टेंशन मिल जाती है, ठीक है, बिगिनर के हिसाब से उतनी स्ट्रिंग टेंशन मिलती है। Coming to the weight of the racket which is 85 grams, still good, plus minus 3 grams, तो ठीक है थोड़ा बहुत स्पेस मिल जाता है।
ग्रिप यहाँ वहाँ चेंज करने के लिए। उसकी भी ग्रिप साइज़ अगर आप लोग देखोगे तो एस टू ही होगी, which is an extra small grip size. And the two piece T joint is okay, I mean for the racket. Mostly ये सारे रैकेट्स के अंदर आपको टू पीस टी जॉइंट्स ही मिलते हैं, तो वो एक अपन स्टेपल मार लो अपने दिमाग के अंदर कि भाई वही मिलने वाला, आप लोग को ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखना नहीं। बस प्राइस अच्छा मिल जाता है आपको ये वाला, which is four ninety nine rupees का। सो एक्चुअली जो बैडमिंटन फैंस है, किसी को लगता है कि भाई स्पेशल मर्चेंडाइज वाला रैकेट होना चाहिए या स्पेशलाइज रैकेट होना चाहिए, अपना कुछ पीवी सिंधु सीरीज़ वाला है, तो भाई वो तुम लोग के लिए अच्छा हो जाता है ये वाले सेगमेंट में, अगर तुम उस एक्सपेक्टेशन के साथ रैकेट खरीदना चाहते हो तो। The last racket on our list is again Li Ning का, बट ये थोड़ा पुराना रैकेट है, बट अभी भी लोग इसे खरीदते। मेरे को भी कमेंट्स आते हैं कि भाई ये रैकेट बताओ, ये रैकेट बताओ, तो ये रैकेट बता रहे li ning का स्पेशल एडिशन 2020 वाला रैकेट। अब उसका जो शेप है that is also isometric, material जो है एल्यूमिनियम हो जाता है उसका। स्ट्रिंग टेंशन 18 से 20 एल बी की स्ट्रिंग टेंशन है। वेट उसका आपको मिल जाता है 85 ग्राम्स प्लस माइनस 3 ग्राम्स, वही वो वाला जो है उस हिसाब से ये हिसाब है। Two piece T joint again उसके अंदर आप लोग को मिल जाता है। तो only good thing, I mean थोड़ा जो स्टैंड आउट होता है ये सब में, इस फोर फोर्टी फाइव रुपीज़ का रैकेट मिलता है ये वाला आप लोगों को। सो जो प्राइस में फ्लक्चुएशंस होती है ना, तो फोर फोर्टी फाइव से तो कम में ही मिलेगा आपको, चार सौ रुपये, three ninety nine, three eighty five, जिस तरह के ऑफर्स चलते रहते हैं अमेजोन के ऊपर या कहीं भी आप ऑनलाइन कहीं भी देखो तो उस हिसाब से यही मिलेगा आप लोगों को। अब ये वाला रैकेट मैंने इसलिए डाला है, है तो ट्वेंटी ट्वेंटी का, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री चल रहा है, लेकिन बहुत लोग अभी भी ये खरीदते हैं, यूज़ करते हैं और इसके रिव्यूज़ बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, क्योंकि इसकी ग्रिप साइज़ भी यार वो एस टू वाली एक्स्ट्रा स्मॉल ग्रिप साइज़ वाली, तो यार नॉर्मल हाथ वाले जैसे मेरे भी हाथ छोटे अगर देखो तो हम लोग की जो तादाद है वो हम लोग थोड़े ज़्यादा लोग हैं, तो उस हिसाब से क्या कलेक्टिवली लोगों को ये वाला रैकेट ज़्यादा पसंद आता है, इसके लिए मैंने आप लोगों को ये वाला रैकेट बताया है। योनेक्स का जो जेड आर हंड्रेड है इसके अंदर आपको दो तीन वेरिएशंस और मिल जाते हैं, which is hundred and eleven and hundred and one. Also just by the way ये वाला रैकेट अपने को KALYANI SPORTS ने दिया है। सो जितने भी रैकेट्स मैंने आपको बताए हैं, अगर उसके रिलेटेड कोई भी आपकी इंक्वायरी हो, you guys want to know anything about the racket, तो आप लोग फ़ोन करके आराम से पूछ सकते हो। नंबर डाल दूंगा मैं, वीडियो में भी चलता रहेगा एंड डिस्क्रिप्शन में भी जाके आप लोग नंबर देख सकते हो। अब कुछ रैकेट्स है जैसे मैंने योनेक्स का बताया, उसमें भी आपको वेरिएशंस मिल जाते हैं। जैसे हमारा ये वाला है स्मैश वाला जो रैकेट है, li ning वाला, इसमें आपको नाइन्टी वन फोर मिल जाता है, आपको सिक्सटी वन फोर मिलता है, सेवेंटी वन फोर मिलता है और आपको एट्टी वन फोर भी मिल जाता है। तो आप लोग वो भी चेकआउट कर सकते हो जस्ट इन केस अगर आप लोग को थोड़ी और ज़्यादा ऑप्शंस चाहिए तो। दो रैकेट्स और है जिनके और वेरिएशंस आपको मिल जाते हैं। एक तो जो li ning का मेगा पावर वाला रैकेट है उसके अंदर आपको आई थिंक फाइव मिलता है, सिक्स सेवन एट नाइन, आपको इतने सारे वेरिएशंस, इतने सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं वो वाला रैकेट के अंदर, which is a good thing. Again थोड़े ज़्यादा आप लोग को अगर और सस्ता या अगर ज़्यादा और वेराइटी चाहिए देखने के लिए तो ठीक है। एंड ऑल्सो जो li ning का मैंने आपको बताया triple nine P V Sindhu series वाला था, उसके अंदर you get triple nine वाला डबल नाइन एट मिल जाता है, नाइन हंड्रेड आपको मिल जाता है और नाइन ज़ीरो वन आप लोग को मिल जाता है। तो उसके अंदर भी टोटल चार मिल जाते हैं, जिसमें से मैंने आप लोग को ट्रिपल नाइन वाला बता दिया था। तो ये कुछ कुछ अलग अलग ऑप्शन है, इसलिए मैंने आपको बता दिया कि ऐसा ना हो कि मैंने कुछ छोड़ दिया या कुछ लेफ्ट ओवर हो गया या आप लोग को ऐसा लगे कि यार मैंने बताया नहीं। Alright people, this brings us to the end of the video. भाई जितने रैकेट्स है वो मैंने आप लोग को दिखा दिया, देख लो एक बार और चाहिए तो। जितना सब कुछ था सारी इन्फॉर्मेशन रिसर्च करके देख के वेख के, कुछ रैकेट्स अगर सिमिलर हो गए होंगे तो भाई अब है सिमिलर तो है, बट ठीक है यार एक लिस्ट अलग से बन गई तो आप लोग के लिए सेग्रीगेट करना ज़्यादा सिंपल हो जाता है। So this brings us to the end of the video. अच्छा लगा हो तो यार लाइक शेयर सब्सक्राइब कर ही देना, you guys know the drill. Subscribe कर दिया करो प्लीज़ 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 यार। और कंटेंट आइडियाज़ है तो वो भी दे सकते हो बैडमिंटन के रिलेटेड। रिव्यू मैंने इसके ऊपर बनाया, ये येलो वाला रैकेट जो है seventy one four G R three zero three के ऊपर भी बनाया मैंने रिव्यू, तो वो भी आप लोग जाके देख सकते हो, मेरे को बता देना वो भी आप लोग को कैसा लगा। तो and see you guys next time.